नमस्कार आप सभी को। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा local jurisdiction of judicial magistrate और Subordination of Judicial Magistrate, इन दोनों टॉपिक के बारे में आज मैं इस वीडियो में आपको अच्छे से डिस्कस करूंगा। ये जो दोनों टॉपिक हैं ये हमारे भारतीय नागरिक सुरक्षा Sanhita के सेक्शन 12 और 13 में है। इन दोनों सेक्शन को आज मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना देरी किए हुए। जो सेक्शन 12 है, सेक्शन 12 में बताया गया है local jurisdiction of judicial magistrate. जो Judicial Magistrate होते हैं एक district में, आपको हर एक district में दिखेंगे Judicial Magistrate। जो मैंने आपको पहले वाली वीडियो में भी बताया था, judicial magistrate first class, judicial magistrate second class और होती है सीजेएम, जो कि हमारे Magistrate होते हैं, जिनको हम Judicial Magistrate बोलते हैं, जो कि अपने जुडिशियली अपना वहां पर वर्क कर रहे होते हैं। हर एक district में आपको मिलेंगे। सेक्शन 12 में जो सबसेक्शन 1 है, सबसेक्शन 1 यहाँ पर यही बता रहा है जो High Court है, High Court के अंडर जो Judicial Magistrate होते हैं वो अपना वर्क कर रहे होते हैं। मतलब कि जुडिशियल High Court कंट्रोल करती है Judicial Magistrate को और Judicial Magistrate को ही वहां पर अपॉइंट भी करती है, जो मैं आपको पहले वाली वीडियो में बता चुका हूं, जिसमें मैंने आपको बताया था जो सीजेएम होते हैं, जो एडिशनल Chief Judicial Magistrate होते हैं और यहाँ तक कि सेशन जज होते हैं जो, वो अपॉइंट करती है High Court. High Court के पास ही पावर होती है कंट्रोल करने की जो जजेस होते हैं, जो Judicial Magistrate होते हैं, जो सीजेएम होते हैं। इस इस बारे में मैंने आपको अच्छे से पहले वाली वीडियो में बताया था। सबसेक्शन 1 है जो ये, इसमें यही बताया गया ये कंट्रोल करता है High Court किसको, Judicial Magistrates को। और यहाँ तक कि जो Judicial Magistrate की जो लोकल लिमिट होती है, मतलब कि जो उसकी लिमिट होती है उसकी लोकली वो कहाँ तक अपनी jurisdiction को एक्सरसाइज कर सकता है, मतलब कि अपनी पावर को, जो उसकी पावर होती है Judicial Magistrate की, Judicial Magistrate की पावर को कहाँ तक एक्सरसाइज कर सकता है, ये वहां पर डिफाइन करती है जो High Court है। उसके अंदर वो आप उसका एरिया प्रेस्क्राइब कर देते हैं Judicial Magistrate का। जो हमारे Judicial Magistrate फर्स्ट क्लास और यहाँ तक कि सीजेएम होता है उसको भी डायरेक्शन देते हैं कि आपको क्या क्या वर्क करना है। यहाँ तक कि उसको बोल देती है बाय ऑर्डर, वहां पर मेंशन कर देती है कि आपको ये वहां पर वर्क करना है। जो सीजेएम होते हैं, जो Judicial Magistrate फर्स्ट क्लास होते हैं, Judicial Magistrate सेकंड क्लास होते हैं और या फिर कोई अदर जो Magistrate है, ये High Court वहां पर कंट्रोल करती है। और जो इसका प्रोवाइजो है, प्रोवाइजो में ये बताया गया कि जो स्पेशल Judicial Magistrate होते हैं, जिनको स्पेशली किसी वर्क के लिए वहां पर किसी स्पेशल केसेस को हैंडल करने के लिए बिठाए होते हैं, जो स्पेशल Court होती है, जहां पर उनको स्टैब्लिश किया जाता है किसी लोकल एरिया में, मतलब कि उसी लोकल एरिया में ही उसको वहां पर स्टैब्लिश किया जाता है और उसी लोकल एरिया के जो केसेस होते हैं वो स्पेशल Court वहां पर सुनती है। स्पेशल जो Judicial Magistrate होते हैं उसके अंदर, जो Judicial Magistrate मैं आपको बता रहा हूँ, Judicial Magistrate होते हैं, जो स्पेशल Judicial Magistrate होते हैं, उनको वहां पर प्रेस्क्राइब किया जाता है उनकी लोकल लिमिट को। जो प्रोवाइजो है, प्रोवाइजो में ये भी बताया गया है।
ये जो हमारा सबसेक्शन 1 था Section - 12 में, और जो उसका सबसेक्शन 2 है, सबसेक्शन 2 में ये बताया कि जो Magistrate की पावर होती है, जो Judicial Magistrate होते हैं उसकी पावर, उसकी लिमिट को, कि वो अपनी पावर को कहाँ तक, अपनी किस लिमिट तक वो अपनी वहाँ तक वो वहाँ पर वो एक्सरसाइज करते हैं, वो हमारे इस Sanhita के अंडर अकॉर्डिंग वो चलेगा। और उनकी लोकल लिमिट को, लोकल एरिया को इस्टेब्लिश किया जाता है अंडर दिस Sanhita, जो हमारी भारतीय नागरिक सुरक्षा Sanhita है। सबसेक्शन 2 सिंपली यहाँ पर यही बता रहा है। और जो सबसेक्शन 3 है, सबसेक्शन 3 में Section 9 और Section 11 की भी बात की गई है, जिसमें मैं आपको पहले वाली वीडियो में बता चुका हूँ। Section 9 जहां पर मैंने आपको बताया था कोर्ट्स ऑफ Judicial Magistrates, और Section 11 जहां पर स्पेशल Judicial Magistrate की बात की गई थी, जो जिनकी यहाँ पर सेक्शन, सबसेक्शन 3 के अंदर जो मैंने अभी थोड़े पहले आपको बताया था, उनकी लोकल लिमिट को वहां पर प्रेस्क्राइब कर दिया जाता है, या फिर बियॉन्ड द district, district के बाहर जाकर कि वो अपनी कितनी पावर यूज कर सकते हैं, district के बाहर क्या उनके पास पावर होती है। तो इस तरह से यहाँ पर सबसेक्शन 3 में बताया गया है। हमारी Court of Session है या फिर जो Chief Judicial Magistrate है उनके पास कितनी पावर है, वो बियॉन्ड द district जाकर कित-, क्या वर्क कर सकते हैं, इस Sanhita के अंडर बताया गया है। सबसेक्शन सिंपली ये बताने की कोशिश कर रहा है, आपने हर एक district में सेशन Court तो देखी होगी, सेशन Court के जो नीचे जो वर्क कर रहे होते हैं वो कौन होते हैं, सेशन Court के नीचे जो सीजेएम होते हैं, जिनको हम Chief, Chief Judicial Magistrate बोलते हैं। और सीजेएम किसका हेड होता है, किनके हेड होते हैं, जो Judicial Magistrate first class, Judicial Magistrate second class होते हैं, उनका हेड होता है सीजेएम। और सीजेएम के ऊपर कौन आ जाता है, फिर आ जाता है Court of Session, जिनको हम सेशन जज, वहां पर जो प्रिसाइडिंग जज होता है उसके पास वहां पर पावर होती है कंट्रोल करने की, जो सीजेएम होते हैं और जो Judicial Magistrates होते हैं जो अदर एक ही district में, तो वहां पर सेशन Court के पास पावर होती है एक district में। सबसेक्शन थ्री, थ्री सिंपली यहाँ पर यही बता रहा है, वो इस, इस Sanhita के अंडर वहां पर उनकी लोकल लिमिट को प्रेस्क्राइब भी करता है कि आपको यहाँ तक यहाँ पर वर्क करना है आपको, ठीक है। तो इसमें सबसेक्शन 3 में सिंपली यही बताया गया है। ये था Section - 12 जिसमें बताया गया है कि लोकल Jurisdiction of Magistrate, जो Judicial Magistrate होते हैं उनकी लोकल लिमिट क्या होगी, कहां तक वो उसकी Jurisdiction रहेगी, ये Section - 12 में बताया गया है। और जो Section - 13 है, Section - 13 में Subordination of Judicial Magistrate की बात की गई है, मतलब कि Judicial Magistrate किस किस के सबॉर्डिनेट होंगे, ये इसमें बताया गया है सिंपली। तो समझ लेते हैं इसमें क्या कह रहा है। जो इसका सबसेक्शन 1 है, सबसेक्शन 1 सिंपली यहाँ पर यही बता रहा है, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कौन किसके अंडर काम कर रहा है किस्म से, मतलब कि कौन हायर अथॉरिटी है एक district में। एक district में सेशन जज होता है जो कि हायर, उसके पास पावर होती है सेशन जज के पास, जिसमें जो कि सेशन Court में होता है। तो सेशन जज के पास होगी, सेशन जज के अंडर कौन आ जाते हैं फिर सीजेएम, जिनको Chief Judicial Magistrate Magistrate बोलते हैं। और फिर उनके नीचे कौन आ जाते हैं, जो कि Chief Judicial Magistrate तो हेड होता है ना किसका, Judicial Magistrate first class, Judicial Magistrate second class का। तो यहाँ पर एक किस्म से क्लासेस बताई गई है सबसेक्शन 1 में भी। सबसेक्शन 1 में यही बताया गया है कि किस किस के सबॉर्डिनेट होंगे।
कौन से Magistrate जो जज हैं वो किसके सबॉर्डिनेट रहेंगे। सेशन जज के जो सबॉर्डिनेट है वो कौन है, सीजेएम। और सीजेएम के सबॉर्डिनेट कौन से जजेस हैं, जो judicial magistrate first class, judicial magistrate second class हैं, ये हैं। सबसेक्शन 1 यहाँ पर सिंपली यही बताने की कोशिश कर रहा है। और जो इसका सबसेक्शन 2 है, सबसेक्शन 2 सिंपली यहाँ पर यही बता रहा है जो Chief Judicial Magistrate होते हैं, मतलब कि Chief Judicial Magistrate वहां पर रूल बना सकता है या फिर स्पेशल या फिर स्पेशल ऑर्डर दे सकता है किसको, अपने सबॉर्डिनेट जो Judicial Magistrate है उनको। कौन सा ऑर्डर, कौन सा ऑर्डर दे सकता है या फिर वहां पर रूल बना सकता है जो उनका वर्क करने का जो प्रोसीजर है, मतलब कि कौन से Magistrate के पास कौन सा वो वर्क कर सकता है, वहां पर Chief Judicial Magistrate वहां पर उनको वर्क वहां पर प्रेस्क्राइब कर सकता है कि आपको इन इन कैटेगरी में आपको काम करने हैं। तो वहीं पर वो जो उनके सबॉर्डिनेट होते हैं, कौन, Judicial Magistrate जो फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास होते हैं वो Chief Judicial Magistrate के अंडर होते हैं, तो वहां पर वो प्रेस्क्राइब कर सकते हैं रूल बनाकर, स्पेशल ऑर्डर देकर। कौन देगा, Chief Judicial Magistrate. तो वहां पर उनको बता सकते हैं कि आपको इस तरह से यहाँ पर काम करना है। तो ये सबसेक्शन 2 यहाँ पर सिंपली यहाँ पर यही बता रहा है। जो Section - 13 है, Section - 13 में यही बताया कि कौन किसके सबॉर्डिनेट रहेगा, कौन किसके अंडर मतलब कि कंट्रोल में रहेगा। तो ये सब जो Section - 13 है, Section - 13 में सिंपली यहाँ पर यही बताया गया है। और जो Section - 12 था, Section - 12 में लोकल Jurisdiction की बात करता है कि किस Magistrate की कहाँ तक की लोकल Jurisdiction रहेगी। तो Section - 12 में सिंपली, सिंपली यही बताया गया था। तो ये हमारी Section - 12 Section - 13 पर पूरी वीडियो कंप्लीट हो गई है, जो कि मैंने आपको ईजी वे में समझाने की कोशिश करी है। अगर फिर भी आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए, जिससे मेरे को एनकरेज मिलता है, मतलब कि ताकि मैं और भी अच्छे से आपको बता सकूं, जिससे मुझे भी पता, पता चलता रहे कि मैं वीडियो कैसी बना रहा हूं। तो मिलते हैं अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.